स्वराश्र के बोटाद के विधायक उमेश मक्वाना ने गुजरात में आउजित वाइबरेंट समिट दोहजार चौबिस का खर्श प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी और मुख्यमंत्री की तंख्वा से चुकाय जाने की मांगी है मान्निय मुख्यमंत्री स्री ने में एक पत्र लखी और आज वाइबरेंट नो जे खर्श जे थे थे थावानो जे थाईरोचे संभवित खर्श ए गुजरात ना पनोता पुत्र मानिय नरेद्रबाय मोदी आपड़ा देशना वराप्रदान ना पगर माथी काप्पामा आवे साथो साथ आपड़ा जे मुख्यमंत्री स्री से एना पगर माथी काप्पामा आवे तेवी में मांगनी करी छे गुजरात नी जन्ता वाती गणा वर्ष थी एटला के 2013 आ वाइबरेट स्मीट नू गुजरात मा आयोजन करवा माई विरियू छे अने तेरे 2023 मा एटला के अंदाजे दसेक जेतला आ गुजरात मा वाइबरेट स्मीट योजवा माई वा जमाह जरो यमाव अलग-अलग थ्या छे अने अटला बदा यम चुदरी नथी महिलाओने पूर्तु एना जेने क्यावाई के कोई रुजगारी माई यहले के आवा वाइबरेट गुजरात ना स्मीट ना कारणे मात्रने मात्र भक्त पोताना जे मानिता उज्योपतियो जे छे अदाने यम्बाने जेवा यमने दा फाइदो करवा माटे एक योजवामा आविर्याचे एले क्या एक मात्र ने मात्र जेने क्यावाई के चुछनी फंड एठ्टू करवानू आ एक सम्मीट छे आमा गुजरात नी जनता ने कोई फाइदो नथी थातो और जो कदाच आपने आ वाइबरेट समीट 10 वकत आ 2013-2023 सुदी आ योज़ाई तमाम जो खर्च अत्यारे कदाच आपड़े एनो टोटल मारवी तो गुजरात ना तमामे तमाम जे खेडुतों छे एनू आपने देनू माप करी सेक्या होत और जो कदाच आपने गुजरात नू जे 16,000,000,000 करोण नू जे देनू छे जे गुजरात ना आवनारू जे बज गुजरात के जुनागड के वन्थली हाइवे पर एक साथ चार वाहन दुरगटना घरस्त होए जिन में परियतन के लिए निकले स्कूली चात्रों का वाहन भी शामिल है जुनागड वन्थली हाइवे पर एक साथ चार वाहनों के दुरगटना घरस्त होने की जानकारी मिली है इस दुरगटना में स्कूल के शात्र जो परियतन के लिए निकले थे ऐसे छोटे छोटे बच्चे दुरगटना का शिकार होए दुरगटना होने पर इन बच्चों को वांथली सिविल अस्पाताल में इलाज के लिए ले जाया गया और गंबी रूप से घायल बच्चों को तातकालिक 108 की मदद से जुनागर सिविल अस्पाताल रेफर किया गया इस दुरखटना के चलते PSI राणा और उनका स्टाफ मौके पर महुचे मामलत दार जाड़े जाबी दुरखटना गरस्त बच्चों से मुलाकात करने मौके पर महुचे